Very very good morning to all. आप सभी का Vijaypath Education के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। मिशन टैट 2024 हमारा नया बैच जो है वो शुरू होने वाला है। HPTET 2024 का बैच आपके लिए रहेगा मात्र एक रुपये में। किस तरीके से आप इस मास्टर कोर्स को परचेज कर सकते हैं, क्या-क्या चीज़ें आपको इसमें मिलने वाली हैं, इन सभी चीज़ों के रिगार्डिंग आपको एक सेपरेट वीडियो जो है वो मिल चुकी है। लेकिन फिर भी हल्का सा मैं आइडिया आपको बता देता। HPTET 2024 का आपका पेड बैच Vijaypath Education के द्वारा लॉन्च कर दिया गया है। मात्र एक रुपये में आपको ये मास्टर कोर्स किस तरीके से मिलेगा उसके लिए आपको ये पूरी वीडियो जो है वो देखने, अ, पड़ेगी। इस कोर्स में आपको live recorded classes, e books, साथ में मॉक टेस्ट पेपर जो है वो भी आपको मिलेंगे। तो किस तरीके से आप इसको एनरोल कर सकते हैं, किस तरीके से आप इसको परचेज कर सकते हैं, क्या-क्या आपका टाइम टेबल रहेगा, कौन-कौन सी क्लासेस आपको देखने को मिलेगी, उन सभी के रिगार्डिंग आपको एक सेपरेट वीडियो जो है वो दे दी गई है। लेकिन फिर भी मैं आपको बता दूं, मात्र एक रुपये में आपको किस तरीके से कोर्स देखने को मिलेगा। मात्र एक रुपये में आपका ये कोर्स रहने वाला है। मात्र एक रुपये में एक दिन का कोर्स आपका ये रहेगा। एक रुपये में आपका एक दिन देखने को मिलेगा। तो जून 2024 में हमारा एग्जाम होने वाला है HPTET। तो, अ, जैन अभी जो है वो जस्ट स्टार्टिंग में है, तो टोटल 6 महीने हमारे बनते हैं। तो, अ, 6 को आप मल्टीप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, 30 डेज से। तो हमारा ये 180 रुपीज़ के आसपास जो है वो टोटल बैच हमारा बनता है। इसके साथ-साथ, अ, इसमें जो है वो 120 रुपीज़ के आपको मॉक टेस्ट पेपर जो है वो देखने को मिलेंगे। तो 180 और 120 आपका जो है वो लगभग 300 रुपया जो है वो आपका, अ, बन गया है। तो 290 रुपीज़ के आसपास आपको ये पूरा का पूरा बैच देखने को मिलेगा। तो लगभग मात्र एक रुपये में आपका एक दिन जो है वो आपका ये चलेगा। उस तरीके से आप इसको अंडरस्टैंड कर सकते हैं। मास्टर कोर्स आपके लिए रहेगा, इससे सस्ता कोर्स आपको ना तो अभी तक मिला है, ना ही आने वाले टाइम में आपको, अ, Vijaypath Education के द्वारा कहीं और आपको देखने को मिलेगा। तो मास्टर कोर्स है, जल्दी से आप इसको परचेज कर सकते हैं। HPTET नॉन मेडिकल के लिए आपका एक कोर्स जो है वो वैलिड रहेगा। साथ में आपको लाइव प्लस रिकॉर्डेड क्लासेस देखने को मिलेंगी, ई बुक्स आपको देखने को मिलेंगी, मॉक टेस्ट पेपर आपको देखने को मिलेंगे। तो ये सभी की सभी जो हैं वो आपके मात्र 300 रुपये में आपको देखने को मिलेगा। वैलिडिटी इसकी 6 महीने की आपकी रहने वाली है। Vijaypath government exam preparation आप ऐप डाउनलोड कर लीजिए प्ले स्टोर से, और किस तरीके से आपको इसको एनरोल करना है। ऊपर आई बटन के ऊपर आपको एक वीडियो मिल जाएगी, लिंक मिल जाएगा आपको डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप चेक कर सकते हैं किस तरीके से आप इसको एनरोल करें। तो देखिए आज क्या स्पेशल है, मिशन HPTET 2024 का आगाज हो चुका है। Vijaypath Education के द्वारा पेड कोर्स लॉन्च कर दिया गया है। फिजिक्स आज हम इसको कवर करेंगे, हल्का सा फिजिक्स के बारे में जानेंगे कि क्या-क्या चीज़ें हम कवर करवाने वाले हैं। साथ में आपको सेपरेट जो हमारे डिफरेंट सब्जेक्ट है उनकी सेपरेट क्लासेस आपको देखने को मिलेंगी। देखिए फिजिक्स के सिलेबस को थोड़ा सा रीड आउट करते हैं, क्या-क्या चीज़ें हम कवर कराएंगे। ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट के ऊपर विजिट कर सकते हैं या जो हमारा हेल्पलाइन नंबर यहाँ आपको देखने को मिला है इसके ऊपर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। देखिए सबसे पहले बात करते हैं daily live classes for all exam. रात को 8 बजे, शाम 8 बजे डेली विजय सर द्वारा आप सभी को प्रैक्टिस सेट मॉक पेपर लगाए जाते हैं। सभी एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। रात्रि 8 बजे आपके लिए एक स्पेशल क्लास जो है वो लॉन्च करवाई गई है, तो उसको आप ज़रूर देखें। देखिए सबसे पहले फिजिक्स के टॉपिक्स के बारे में जानते हैं कि हम क्या-क्या आपको जो है वो प्रोवाइड करवाने वाले हैं। देखिए सबसे पहला जो हमारा चैप्टर रहेगा वो है यूनिट्स का चैप्टर, जिसको हम मेजरमेंट बोल सकते हैं या फिर मेजरमेंट इंस्ट्रूमेंट हम बोल सकते हैं। तो इसमें आपको यूनिट का एक सेपरेट चैप्टर रहेगा, मेजरमेंट का रहेगा, मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट रहेंगे कि कौन सा इंस्ट्रूमेंट क्या-क्या मेजर करता है, जैसे बोलोमीटर है, गैल्वेनोमीटर है, इंस्ट्रूमेंट के रिगार्डिंग, और साथ में फिजिकल क्वांटिटीज आपके पास रहेंगी। अब ये हमारा मेथड जो है वो किस तरीके से आपको प्रोवाइड करवाएगा, हमारा ये कोर्स किस तरीके से आपके लिए हेल्पफुल है। देखिए हमने आज की इस क्लास में जो है वो आपको सिर्फ और सिर्फ सिलेबस के बारे में ही डिस्कस करना है। उसके बाद जो हमारी फर्स्ट क्लास रहेगी वो हमारी रहेगी intro of the topic, introduction आपको उसमें करवाई जाएगी। जैसे कि यूनिट का चैप्टर है तो यूनिट्स की इंट्रोडक्शन करवाई जाएगी। और सेकंड क्लास जो रहेगी वो आपकी डायरेक्ट एमसीक्यू क्वेश्चन के ऊपर बेस्ड रहेगी। जैसे कि यूनिट का है तो यूनिट से लगभग आपको जो है वो, अ, 100 क्वेश्चन जो है वो आपको करवाए जाएंगे। वैसे ही मेजरमेंट जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सिर्फ टू द पॉइंट क्लास हम उसको कवर करते हैं। ऐसा नहीं कि आपको पूरा का पूरा मटेरियल ही हम कर, प्रोवाइड करवा दें, ठीक है। आपने देखा कि हम पूरी की पूरी बुक कभी कवर नहीं कर सकते। 6 महीने का आपका ये कोर्स जो है तो हमें ऐसा नहीं कि आपको सारे के सारे यूनिट में आपको लिखवा दूं, नहीं, हम एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से उस चीज़ों को कवर करेंगे। तो जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनते हैं, अब देखिए मैंने क्या कहा, 100 यूनिट की हम बात करते हैं। बेसिकली हम 50 यूनिट के बारे में जो है वो इजीली जानते हैं, 50 यूनिट को हम इजीली कवर कर सकते हैं, ठीक है। ये हमें डायरेक्ट पता होता है, जैसे कि फोर्स की यूनिट क्या है, डिस्टेंस के, डिस्प्लेसमेंट के। अगर आप नॉन मेडिकल के स्टूडेंट हैं तो ये चीज़ें आपको पता होनी ही चाहिए।
तो लगभग 40 से 50 यूनिट जो है वो आपको पता है। उसके बाद जो 50 एक्स्ट्रा यूनिट बचेंगे उनको हम रिलेट करेंगे आपके मेजरमेंट से, इंस्ट्रूमेंट से और क्वांटिटी से, ताकि आपका यहाँ पे उनका कोरिलेशन बन जाए। फिर सेकंड चैप्टर हमारा मेजरमेंट का रहेगा, उसमें भी आपको इंट्रो पार्ट करवाया जाएगा। उसके बाद उसकी एक सेपरेट क्लास एमसीक्यू वाइज हमारी रहेगी। जब हमारा ये पूरा का पूरा फर्स्ट टॉपिक कवर हो जाएगा, unit measurement and measuring instrument, तो इसकी एक जो है वो वन लाइनर फॉर्म में एक सेपरेट क्लास आपको फिर से देखने को मिलेगी। तो इस तरीके से हमने अपना ये प्लान जो है वो बैच का बनाया है। आई होप आपको ये चीज़ें क्लियर हैं। सेकंड हम मैकेनिक्स की बात करते हैं, इसमें क्या-क्या चीज़ें अंडरस्टैंड करेंगे। वर्क, पावर, एनर्जी, तीनों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से आ, आ, बनते हैं। नेक्स्ट है मास, उसके बाद Newton law of motion most important, साथ में फोर्स, लीनियर मोमेंटम, एमसीक्यू के साथ साथ जो भी हमारे जो भी हमारे न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके एग्जाम में उनको भी हम कवर करने वाले हैं। साथ में principle of conservation of momentum को देखेंगे, उसके बाद डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट को देखेंगे, स्पीड वेलोसिटी को कवर करेंगे, प्रोजेक्टाइल मोशन को देखेंगे with their formulas, acceleration, equation of linear motion, उसके बाद फ्रिक्शन है और उसके बाद है सिंपल हार्मोनिक मोशन या फिर रोटेशनल मोशन। तो इन सभी के एमसीक्यू, इंट्रो पार्ट और न्यूमेरिकल जो भी बनते हैं उन सभी को देखेंगे सिर्फ और सिर्फ एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। ऐसे नहीं कि जो भी जितनी भी चीजें हमारे पास बनती हैं उन, उन सभी को मैं आपको करवा दूं, नहीं, मैं सिर्फ टारगेट लेके चला हूं कि आपके पेपर में जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे सिर्फ मैं उन्हीं को ही कवर करूं। यहाँ पे हम यूपीएससी की तैयारी नहीं कर रहे हैं, हम सिर्फ तैयारी किसकी कर रहे हैं, HPTET की तैयारी कर रहे हैं। तो जो क्वेश्चन हमारे लिए इंपॉर्टेंट होगा हम सिर्फ उसी चीज को कवर करेंगे। ऐसा नहीं कि सारी की सारी चीजें जो वो हमने पढ़ डाली और पेपर में वहां से सारी की सारी वो खिचड़ी पक गई, नहीं, हम टॉपिक बाय टॉपिक क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे और लिमिटेड क्वेश्चन होंगे, बल्क में क्वेश्चन आपको नहीं कराए जाएंगे, सिर्फ लिमिटेड क्वेश्चन होंगे और सिर्फ और सिर्फ एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। ऐसा नहीं कि बरक के मैंने आपको 500 क्वेश्चन करा दिए, अब मेरे को पता है कि बरक का सिर्फ आना कितना, एक क्वेश्चन आना है, तो बरक के लगभग 10 क्वेश्चन तो हम पहले से ही जानते हैं, इसका फॉर्मूला पता होगा, थोड़ी सी डेफिनेशन पता होगी, थोड़ी सी इसकी अंडरस्टैंडिंग पावर पता होगी। मैं लगभग 15 क्वेश्चन आपको और कराऊंगा जिसमें न्यूमेरिकल भी होंगे और इसके साथ साथ अनदर चीजें भी इसमें काउंट की जाएंगी। तो एक एक टॉपिक के लगभग 25-30, 25-30 क्वेश्चन मैं करा के यहाँ पे आपको आ, चला हूं। नेक्स्ट जो है वो ग्रेविटेशन को कवर करेंगे। ग्रेविटेशन में Newton law of gravitation most important with their formulas, numericals, definitions, unit and values. जैसे कैपिटल जी की वैल्यू क्या है, स्मॉल जी की वैल्यू क्या है, ये आपसे कई बार जो है वो पूछा जा सकता है। स्मॉल जी की आ गई, कैपिटल जी की आ गई। उसके बाद gravity and motion under gravity, उसके बाद सैटेलाइट <clears throat> मोशन, एस्केप वेलोसिटी, ये सारी चीजें जो हैं वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट हैं, इन चीजों को हम कवर करेंगे। उसके बाद है प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर, जिसमें मटेरियल साइंस की बात करते हैं, सॉलिड लिक्विड गैस, ये भी हमारा फिजिक्स का ही पार्ट है। इलास्टिसिटी, सरफेस टेंशन जिसको हम कैपिलरिटी बोलते हैं, फ्लो ऑफ लिक्विड्स के बारे में जानेंगे, buoyancy, Archimedes principle, pressure, density, kinetic theory, जो भी यहाँ से एमसीक्यू हमारे लिए इंपॉर्टेंट बनते हैं उन सभी को हम कवर करेंगे। उसके साथ साथ हीट के चैप्टर को कवर करेंगे, जिसमें हीट का बेसिक पार्ट रहेगा, इंट्रो पार्ट, उसके बाद टेम्परेचर, मेजरमेंट ऑफ टेम्परेचर, जो भी हमारी स्केल्स रहती हैं, केल्विन है, डिग्री सेल्सियस है, रीमर है, और हमारे पास जो है एक और है फारेनहाइट। चार टाइप की टोटल स्केल हैं, किस तरीके से कौन सी स्केल में हम कन्वर्ट कर सकते हैं वैल्यूज़ को वो भी जानेंगे। थर्मल कंडक्शन के बारे में जानेंगे, expansion, convection, conductor, non conductor, insulator, semiconductor, ये सारी चीज़ों के बारे में हम जानेंगे। Kirchhoff's law, Stefan law, Newton law of cooling, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ज़्यादातर आपके पेड बैचेस में ये चीज़ें नहीं आपको बताई जाती, ना तो आपको फ्री बैचेस में बताया जाता है, बिल्कुल बेसिक्स आइडिया आपको दे दिया जाता है, बिल्कुल एक टेंथ लेवल की जनरल साइंस का। यहाँ पे जनरल साइंस नहीं पढ़ रहे हैं हम, यहाँ पे फिजिक्स पढ़ रहे हैं, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। उसके बाद है फेज ट्रांजिशन, लेटेंट हीट, उसके बाद है रिलेटिव ह्यूमिडिटी या वेपोराइजेशन, और लास्ट हमारे पास हीट के चैप्टर का रहेगा थर्मोडायनामिक्स, जिसमें थर्मोडायनामिक्स का zeroth law, first law, second law, इन सारी चीज़ों को हम अंडरस्टैंड करेंगे। उसके बाद आता है वेव, जिसमें वेव मोशन की बात करते हैं। हमारे पास वेव जो है वो जैसे कि पार्टिकल नेचर, इस तरीके से जो है वो हम उन चीज़ों को कवर करेंगे, ठीक है। उसके बाद है sound. Sound most important chapter आपसे पूछा जाता है इंट्रो पार्ट के साथ साथ नेचर ऑफ साउंड वेव, जिसमें हम बात करते हैं उनकी नेचर की कि वो अल्ट्रासोनिक है, इंफ्रासोनिक है, इंफ्रारेड है, ह्यूमन साउंड है, कौन सी, उस तरीके से वो नेचर अंडरस्टैंड किया जाता है। Frequency range of sound wave की 20 से 20 हर्ट्स, फिर 20, 0 से 20, फिर 20 से 20 किलो हर्ट्स, फिर 20 किलो हर्ट्स से ज़्यादा, तो ये उनकी रेंज आती है। इनसे रिलेटेड क्वेश्चन है। Speed of sound, characteristics of sound, echo, sonar, radar, ये सारी चीज़ों को हम कवर करेंगे। और नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है HPTET 2024 नॉन मेडिकल के आपके एग्जाम का, साथ में सी टेट की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए भी ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर रहेगा। वो है आपका लाइट, नेचर ऑफ लाइट है, स्कैटरिंग ऑफ लाइट, रिफ्लेक्शन है, रूल ऑफ रिफ्लेक्शन रहेंगे, reflection of plane mirror, spherical mirror, magnification जिसमें हम फॉर्मूला यूज करते हैं एच बाय एच का, उसके बाद है रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट, फिर T I R total internal reflection, फिर लेंसेज के बारे में पढ़ेंगे, पहले मिरर के बारे में, फिर लेंसेज के बारे में, कन्वेक्स, कनकेव, प्लेन, ये सारी चीज़ें हम अंडरस्टैंड करेंगे। Human eye most important, optical instrument, dispersion of light या फिर रेनबो, तो जो जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है उन सभी चीज़ों को हम कवर करेंगे। उसके साथ है इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिक चार्ज है, Coulomb's law, electric circuit, current है, कंडक्टिविटी है जिसको ओम्स लॉ हम जानते हैं, रेजिस्टेंस है, उसका इलेक्ट्रिक पावर, एनर्जी, वर्क, ये हमने पहले भी अंडरस्टैंड किया, यहाँ पे फिर से इसको अंडरस्टैंड करेंगे इलेक्ट्रिसिटी के चैप्टर में। उसका इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट रहेंगे, transformer most important, step up step down क्या काम करता है, किस तरीके से क्वेश्चन घुमा घुमा के आपसे पूछे जा सकते हैं, इलेक्ट्रिक बल्ब है, सेल है, बैटरी है, स्विच है, ये सारे के सारे जो क्वेश्चन आपके पास यहाँ पे बनेंगे। फ्यूज़ का यूज़ कौन, अ, कौन सी वायर के साथ करते हैं, किस चीज़ का वो मेडअप ऑफ होता है, ये सारी चीज़ें हम इलेक्ट्रिसिटी के चैप्टर में रीड करेंगे। और लास्ट जो है किन किन चीज़ों के बारे में हम अंडरस्टैंड करेंगे, मैग्नेटिज्म के बारे में, उसके साथ साथ इलेक्ट्रॉनिक्स के बारे में, modern physics, nuclear physics, invention. और इनके अलावा अगर जो भी चीज़ हमारी पेंडिंग रहती है, जैसे कि, अ, मैंने रेजिस्टेंस का तो आपको बता ही दिया, ये हमारे सीरीज पैरेलल, वैसे ही जो हमारे पास कैपेसिटर आते हैं सीरीज पैरेलल में, उसके साथ जो भी हमारे जो पेंडिंग चैप्टर रहते हैं उन सभी को हम कहाँ डिस्कस करेंगे, मिसलेनियस चैप्टर में कवर करेंगे। तो आई होप यहाँ तक जो भी मैंने आपको सिलेबस बताया है वो आप सभी को जो है वो क्लियर हुआ है। हमारा मात्र 300 रुपीज़ का ये जो पेड बैच है ये आपका जून 2024 तक आपके लिए प्रोवाइड करवाया जाएगा। 6 महीने का टोटल बैच रहेगा। तीन सौ रुपये, मात्र तीन सौ रुपये इसकी फीस रखी गई है। एक अगर आप एक पिज़्ज़ा लेते हैं, एक बर्गर लेते हैं तो मात्र तीन सौ रुपये आप उसी में ही खर्च कर देते हैं। तो मात्र तीन सौ रुपये में आपके लिए बैच है। डेली रेगुलरिटी में आपको पेड कोर्स में आपको क्लासेस देखने को मिलेंगी। आई होप आपको यहाँ तक सारी की सारी चीज़ें जो हैं वो क्लियर हैं। अगर आपको फिर भी कोई डाउट लगता है इस बैच के रिगार्डिंग तो आप इस हेल्पलाइन नंबर के ऊपर हम हमारे से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए आप W W dot Vijaypath education dot com के ऊपर भी विजिट कर सकते हैं। तो जल्दी ही मैं नेक्स्ट क्लास के साथ आपसे मिलूंगा। तब तक के लिए अपना खास ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।